तो आज हम बॉलीवुड के आने वाली रीमेक्स फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि साउथ फिल्मों की रीमेक होने वाली है। मुझे लग रहा था कि अब से बॉलीवुड में रीमेक फिल्में नहीं आने वाली है, लेकिन भाई साहब बॉलीवुड कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी शानदार फिल्मों की रीमेक ला रहा है इस साल में। कुछ ऐसी मूवीज़ आने वाली है जो कि सभी को लग रहा है कि ओरिजिनल होने वाली है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो चलिए देखते हैं, लाइक का बटन और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए।
எஸ் விஜய் குமாரா கூட இருக்கலாம்.
नंबर वन पे Sarfira. Akshay Kumar की Sarfira फिल्म 12 जुलाई को थिएटर्स में रिलीज होगी। ये फिल्म किस फिल्म की official remake है ये आप सभी को पता है, लेकिन कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नहीं पता है। Sarfira फिल्म के मेन लीड में Akshay Kumar, राधिका मदन, परेश रावल दिखाई देंगे, जो कि ओरिजिनल वाले रोल को फिर से इस फिल्म के अंदर प्ले करेंगे। फिल्म में सुपरस्टार सूर्या का स्पेशल कैमियो होगा। वहीं ओरिजिनल फिल्म के डायरेक्टर सुधा कोंगारा इस फिल्म को डायरेक्ट कर रही हैं। ये film national award winning film Soorarai Pottru का Hindi remake है, जो कि हिंदी के अंदर उड़ान नाम से आई थी।
I will come and I can give you the money back.
Suriya ने अपने कैरेक्टर मारा को बहुत ही रियल इम्पैक्टफुल तरीके से प्ले किए थे। इन्हीं का रोल खिलाड़ी Akshay Kumar प्ले करने वाले हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि original movie OTT platform Amazon Prime Video पर रिलीज हुई थी। वहीं ये फिल्म थिएटर्स में दस्तक देने वाली है 12 जुलाई को। तो आप लोग इस फिल्म के लिए एक्साइटेड हो या नहीं, सपोर्ट करने वाले हो कि नहीं इस फिल्म को, लिख कर आप सभी को बताना है। नंबर टू पर है Baby John. ये फिल्म 2024 की सबसे बड़ी action entertainer फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म के एक्शन को जेम्स बॉन्ड से लेकर जवान और विक्रम जैसी मूवी के एक्शन डिज़ाइन करने वाले एक्शन डायरेक्टर्स ने डिज़ाइन करा है। जी हाँ, ये फिल्म वरुण धवन की करियर की सबसे बड़ी फिल्म है, जिस फिल्म में वरुण धवन पहली बार एक पुलिस वाले का रोल प्ले करेंगे। फिल्म को जवान के डायरेक्टर एटली प्रोड्यूस के साथ प्रेजेंट कर रहे हैं। ये फिल्म एटली की खुद की फिल्म Theri की official remake होगी, जिस फिल्म में Thalapathy Vijay ने लीड रोल प्ले किया था। ये फिल्म एक ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर की कहानी है, जो अपनी बेटी की सेफ्टी के लिए अपनी असली आइडेंटिटी पहचान को छुपाता है। ये फिल्म विजय के फैंस के लिए एक ट्रीट था। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट रही थी। ये विजय और डायरेक्टर एटली का फर्स्ट कोलेब्रेशन था। इसके बाद इन्होंने विजय के साथ मर्सल और बिगिल जैसी ब्लॉकबस्टर हिट फिल्म करी थी। एटली जवान जैसी मेगा ब्लॉकबस्टर फिल्म देने के बाद इस फिल्म को खुद रीमेक कर रहे हैं, तो मुझे यकीन है ये फिल्म अच्छी बनकर आएगी। तो क्या लगता है आप सभी को ये फिल्म भी Theri की तरह बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा पाएगी? आप सभी को यस और नो करके बताना है। Baby John अपडेट के मुताबिक जुलाई 2024 को आ सकती है।
नंबर थ्री पे है कपकपी। 2024 की सबसे बैंगर और एंटरटेनिंग मूवी आवेशम आप सभी ने देखी ली होगी। ये फिल्म आजकल सोशल मीडिया पर धमाका कर रही है। इसी फिल्म के डायरेक्टर जीतू माधवन की पहली मूवी रोमांचम का हिंदी रीमेक आने वाला है कपकपी नाम से। रोमांचम फिल्म को आप मलयालम सिनेमा की बेस्ट हॉरर कॉमेडी फिल्म कह सकते हो। ये फिल्म दो करोड़ के छोटे बजट पर बनने के बाद 17 करोड़ का तगड़ा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करके एक ब्लॉकबस्टर हिट रही थी। कंचना जैसी बेहद फेमस हॉरर कॉमेडी फिल्म को रीमेक करने के बाद अब लॉर्ड तुषार कपूर इस फिल्म को रीमेक कर रहे हैं। तो क्या आप सबने रोमांचम देख रखी है? आप सबको बताना है। फिल्म बहुत अच्छी है, प्लीज़ देख लो। कब कभी फिल्म इस साल थिएटर्स में रिलीज होगी। नंबर फोर पे है देवा। शाहिद कपूर की देवा नाम की एक फिल्म आने वाली है जिसकी फीमेल लीड पूजा हेगड़े हैं। डायरेक्टर मलयालम डायरेक्टर रोशन एंड्रयूज हैं। काफ़ियों को लग रहा होगा कि ये एक ओरिजिनल फिल्म रहने वाली है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये फिल्म 2013 में रिलीज हुई मलयालम फिल्म मुंबई पुलिस की रीमेक होगी। इस फिल्म के माइंड ब्लोइंग ट्विस्ट ने उस समय ऑडियंस के होश उड़ा दिए थे। ऑडियंस लिटरली शॉक हो गई थी। इस इन्वेस्टिगेटिव थ्रिलर फिल्म में Prithviraj Sukumaran lead role play किए थे। फिल्म में एक पुलिस ऑफिसर एंटनी मोसेस की कहानी है जो कि अपने friend ACP Aryan John Jacob की मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करने की कोशिश करता है। इस फिल्म का कॉन्सेप्ट सच में ब्लडी ब्रिलियंट है। फाइनल ट्विस्ट आपको शॉक में डाल देगा। इस फिल्म का ट्विस्ट आज के वक्त काम नहीं करने वाला है क्योंकि ऐसा सेम ट्विस्ट बहुत सारी मूवीज़ में रिपीट किया जा चुका है। कबीर सिंह और जर्सी के बाद शाहिद कपूर की एक और रीमेक फिल्म आ रही है, तो आप सब एक्साइटेड हो या नहीं इस फिल्म के लिए? आप सभी को लिख कर बताना है। देवा फिल्म 11 अक्टूबर को आने वाली है। नंबर फाइव पर है धड़क टू। धड़क टू फिल्म की अनाउंसमेंट हाल ही में हुई है। धड़क फिल्म 2018 में आई थी। वो फिल्म मराठी सिनेमा की all time blockbuster film Sairat की रीमेक थी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये रीमेक फिल्म ओरिजिनल फिल्म से थोड़ा ज़्यादा का कलेक्शन की थी। धड़क टू फिल्म कोई मराठी नहीं बल्कि तमिल सिनेमा के क्लासिक फिल्म परियेरुम पेरुमल का रीमेक होने वाली है। इस फिल्म को मैंने फिर से रिविजिट किया धड़क टू के अनाउंसमेंट होने के बाद। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इस फिल्म का रीमेक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मैं धड़क टू के मेकर्स को यही सजेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस फिल्म का रीमेक ऊपर ऊपर से मत करना। बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और हार्ट टचिंग फिल्म है। फिल्म में कुछ ऐसे दर्दनाक सीन है जिसे देखकर आपको गुस्सा आएगा, आपका खून खौल उठेगा। इस फिल्म का रीमेक पूरे शिद्दत के साथ किया जाना चाहिए।
वाह।
धड़क टू फिल्म के मेन लीड में सिद्धांत चतुर्वेदी और तृप्ति डिमरी लीड रोल्स में दिखाई देंगी, जो कि काथिर और ब्यूटीफुल आनंदी का रोल प्ले करेंगी। ये फिल्म 22 नवंबर को थिएटर्स में रिलीज होगी।
है मेरी तुम्हारी।
नंबर सिक्स पर है मिसेज सान्या मल्होत्रा की ये upcoming film critical acclaim Malayalam film the great Indian kitchen का official remake होगी, जिस फिल्म में हमें एक सिंपल स्टोरी देखने को मिली थी एक हाउसवाइफ की। फिल्म का टीजर आउट हो चुका है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये फिल्म इस साल ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आने वाली है।
तो उसके रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे।
वरना क्या? क्या कर लोगे?
नंबर सेवन पे सूर्या, सनी देओल की सूर्या नाम की एक फिल्म आने वाली है। इस इन्वेस्टिगेटिव सस्पेंस थ्रिलर फिल्म में ये एक रिटायर पुलिस ऑफिसर का रोल प्ले करेंगे, जो कि अपने कमाल के इन्वेस्टिगेशन स्किल्स के लिए जाना जाता है, जो कि एक कॉम्प्लेक्स मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करता है। फिल्म को Malayalam director M Padma Kumar direct कर रहे हैं। ये फिल्म 2080 में आई मस्ट वॉच फिल्म जोसेफ का Hindi remake होगी, जो कि अपनी ग्रिपिंग कहानी, strong performances, emotional depth, strong social message के लिए जानी जाती है। फिल्म के अंदर एक काफ़ी शॉकिंग ट्विस्ट है जो कि आपका दिमाग घुमा देगा। जोसेफ उन मलयालम फिल्मों में से है जिसका बहुत सारा रीमेक ऑलरेडी बन चुका है। सूर्या फिल्म की शूटिंग पूरी कंप्लीट हो चुकी है। ये फिल्म इस साल थिएटर्स में रिलीज होगी। नंबर एट पर है एक अनटाइटल फिल्म। ये फिल्म में आमिर खान के बेटे जुनैद खान और श्रीदेवी जी की छुटकी बेटी खुशी कपूर दिखाई देने वाली हैं। ये फिल्म तमिल सिनेमा की blockbuster romantic comedy film love today का रीमेक रहने वाली है। लव टुडे एक सुपर फिल्म थी। फिल्म का कॉन्सेप्ट काफ़ी मज़ेदार है। ये फिल्म की शूटिंग रिसेंटली मीरा रोड में शुरू हो चुकी है। ये फिल्म भी 2024 में ही रिलीज हो सकती है। तो आप लोग कौन सी रीमेक फिल्मों का वेट कर रहे हो, आप लोग लिखकर बता सकते हो। इसमें से कौन सी रीमेक फिल्म हिट का वर्डिक्ट लेकर जाने वाली है आपके हिसाब से, ये भी आप सभी लिखकर बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।